दोस्तों 2024 का मोस्ट अवेटेड trailer आ चुका है, जिसका हम इंडियंस बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। जी हाँ दोस्तों, kalki का trailer आ गया है। भाई साहब एंड जो भी हो, एक्सपेक्टेशन हम इंडिया के इस साइंस फिक्शन movie से लगा रहे थे, क्या ये trailer, ये movie हमारे उम्मीदों पर खरी उतरेगी? तो आइए बात करते हैं इस फिल्म के बारे में। Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है एक बार फिर से आपका FILMI SIREN में। दोस्तों, इंडिया की most awaited science fiction movie kalki 2898 AD का trailer आज रिलीज़ हुआ है। बड़े-बड़े सितारों से सजा ये trailer prabhas, deepika padukone, kamal haasan और amitabh bachchan की फिल्म में सब कुछ उलझा हुआ सा नजर आ रहा है। कहीं-कहीं ऐसा लग रहा है कि डायरेक्टर nag ashwin भी trailer को रिलीज़ करते हुए थोड़ा नर्वस थे और वे समझ नहीं पा रहे थे कि उन्हें क्या दिखाना है। उनकी ये नर्वसनेस trailer में साफ झलकती है। 2 मिनट इक्यावन सेकंड का trailer सिर्फ वीएफएक्स के सहारे है और सहारा भी कई फिल्मों में और कई जगह देखा हुआ सा लगता है। लेकिन इस उलझे हुए trailer की खासियत सुलझे हुए बिग बी हैं, जिनका एक्शन अंदाज दिख रहा है और कह सकते हैं कि इसमें शहंशाह का जानदार अंदाज नज़र आने वाला है। कुल मिलाकर kalki 2898 ad के trailer की जमा पूंजी सिर्फ amitabh bachchan का लुक है और उसके साथ ही kamal haasan का trailer के अंत में जोरदार लुक दिखता है। दोस्तों, nag ashwin शुरू से ही kalki 2898 ad के trailer को लेकर काफ़ी निशाने पर थे। शुरू से ही फिल्म दर्शकों के दिलो दिमाग पर कई सवाल पैदा कर रही थी। पहले फिल्म का लुक रिलीज़ किया गया, जिसे लेकर काफ़ी आलोचना हुई थी। उसके बाद फिल्म के कैरेक्टर्स की झलक शेयर की गई, उसमें भी अश्वत्थामा अवतार में amitabh bachchan बाजी मार ले गए। अब trailer रिलीज़ हुआ है तो इसमें भी सिर्फ बिग बी का लुक ही जानदार लग रहा है और मन करता है कि बार-बार amitabh bachchan को देखा जाए। अब फिल्म में उनका इस्तेमाल किस तरह से किया गया है ये देखने वाली बात होगी, लेकिन prabhas की इस फिल्म के trailer में amitabh bachchan पूरी तरह से उन पर हावी होते नजर आए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, kalki 2898 ad के trailer को तेलुगु, hindi, तमिल, मलयालम, कन्नड़ और अंग्रेजी सहित कई भाषाओं में रिलीज़ किया गया है, लेकिन इस trailer में कुछ भी साफ नज़र नहीं आ रहा। prabhas का लुक भी थोड़ा कंफ्यूजिंग सा लग रहा है। deepika padukone को भी एक झलक सी दिखती है, लेकिन असर नहीं डाल पाती। वहीं दिशा पटानी भी किक लगाती हुई नजर आ रही हैं, ले-, लेकिन मिल-, कुल मिलाकर इस trailer में कुछ भी ऐसा नज़र नहीं आता जो कुछ अनोखी कहानी की तरफ ले जाए। कुल मिलाकर यह तो trailer है, लेकिन पिक्चर अभी बाकी है। देखना यह है कि फिल्म के trailer से कितनी अलग होती है और कहानी कहां तक लेकर जाती है। इस तरह kalki 2898 ad की कहानी कितनी दमदार है, इस बात पर 600 करोड़ रुपए का दाव खेला गया है। हालांकि फिल्म में ताबड़तोड़ एक्शन, धूम धड़ाके वाले सीन्स, पीरियोडिक ड्रामा की स्टोरी लाइन के साथ माहौल बनाने की कोशिश की गई है। हालांकि kalki के मेकर्स ने विश्वास दिलाया है कि ये फिल्म लोगों को बांधने में कामयाब होगी। टफ सीक्वेंस, क्लियर एडिटिंग और बैकग्राउंड स्कोर आपका ध्यान खींच सकते हैं। वीएफएक्स पर भी अच्छा काम किया गया है। prabhas को बहुत ही बेहतरीन ढंग से दिखाया गया है। उनका लुक एक्टर की बाकी फिल्मों के मुकाबले बेहद नया और अलहदा है।
जो लोगों को बेहद अट्रैक्ट कर रहा है। फिल्म सालार के बाद अब prabhas के फैंस इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। फिल्म को हर एक कैरेक्टर धुआंधार अंदाज में दिख रहा है। फिल्म के trailer को लोग हॉलीवुड की फिल्म ड्यून से कंपेयर कर रहे हैं। जैसा कि आपको पहले बताया गया है कि ये एक साइंस फिक्शन movie है, तो इसमें साइंस रिलेटेड भी कुछ चीज़ों को दिखाया जाएगा। जैसे भैरव यानी prabhas की स्टोरी लाइन बताती है कि वो एक तगड़ा इंजीनियर है, वो बुज्जी को उठा लाता है और उसकी बॉडी खुद डिज़ाइन करके तैयार करता है। बुज्जी को वो एक ऐसी पावरफुल कार है जो दिमाग से कंट्रोल की जा सकती है। इसे एक तरह से एआई ब्रेन भी कहा जा सकता है। फिल्म में इसे robotic car voice over south actress Keerthy Suresh ने किया है। फिल्म के trailer में एक धार्मिक कनेक्शन भी दिखाया गया है। फिल्म में हिंदू धार्मिक ग्रंथ महाभारत से भी कुछ जरूरी तथ्यों को लिया गया है। इसमें अश्वत्थामा का टॉपिक अहम है और इस किरदार को amitabh bachchan निभा रहे हैं। teaser में amitabh bachchan को अश्वत्थामा के गेटअप में देखकर फैंस बेहद एक्साइटेड हुए नजर आ रहे हैं। फिल्म के director Ashwin national award winner हैं, उन्हें कई बार ये सम्मान दिया जा चुका है। अब जब ऐसे डायरेक्टर ने कहानी पर इतने साल काम किया है तो फिल्म में कुछ तो बात होगी। खैर, trailer तो धमाल मचा ही रहा है। देखना दिलचस्प होगा कि थिएटर्स में ये बहुप्रतीक्षित फिल्म क्या कमाल दिखा पाती है। तो दोस्तों, इसी के साथ लेते हैं विदा, मिलते हैं अपने अगले एपिसोड में। जब तक के लिए धन्यवाद।